नमस्ते मास्टर्स, आपने थंबनेल पर एक दादाजी को देखा है, ठीक है, और यहाँ भी आपको इसकी फोटो शायद दिख जाएगी। गौर से जरा देखिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए देखना बहुत जरूरी बन जाता है। ये जो दादाजी है, उनकी आंखें ऑलमोस्ट समझ लीजिए कि वो नहीं देख पा रहे हैं, ऑलमोस्ट समझ लीजिए कि वो नहीं देख पा रहे हैं, और उनकी एज 77 इयर्स, जी हाँ सही सुना आपने, 77 इयर्स है। इतना होने के बाद भी उन्होंने मुझसे होली फायर रेकी सीखी। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं, 77 ईयर की उम्र इनकी उम्र है, आंखें अच्छी तरह से देख नहीं पा रही है, लेकिन फिर भी उनके अंदर वो जज्बा है, सीखने की वो चाहत है कि उन्होंने मुझसे होली फायर रेकी सीखी। पूरी स्टोरी मैं आपको बताऊंगा। ये स्टोरी आपको होली फायर रेकी सीखने के लिए, स्पिरिचुअलिटी में आगे कोर्स सीखने के लिए आपको इंस्पायर कर सकती है, इसलिए मेरे साथ बने रहें। ये जो दादा है उनका नाम है सौरभ चंद्रा। ये है आगरा के, उत्तर प्रदेश के। इन्होंने, इनकी जो स्टोरी इस तरह से है कि 2006 के रिटायरमेंट के बाद धीरे-धीरे उनको आंखों से दिखाई देना बंद होने लगा, जो ग्लूकोमा बोलते हैं, ठीक है। उनका ऑपरेशन करवाया, फिर भी वो सक्सेस नहीं होगा। फिर धीरे-धीरे आंखों पर जो बोलते हैं ना वाइट वाइट जो हो जाता है, पता नहीं क्या नाम है, लेकिन धीरे-धीरे वो होने लगा और धीरे-धीरे धीरे उनकी रोशनी चली गई। लेकिन इतनी रोशनी ना होने के बाद भी, इस साल की बात कर रहा हूं, इस साल की बात कर रहा हूं, इस एक साल में उन्होंने सबसे पहले उसुई रेकी के लेवल 1 2 3 सीख लिए, उसके बाद एंजल थेरापी, उसके बाद करुणा रेकी, एक के बाद एक वो सीखते गए। देखिए उनका जज्बा क्या है, एक साल में भी इतने कोर्स सीख लिए और इससे भी उनको आगे बढ़ने की जो चाहत थी, इसकी वजह से उन्होंने यूट्यूब पर मेरा वीडियो देखा और उनको मुझे मुझ पर विश्वास आया कि नहीं चलो मैं उनको सही तरह से सिखाऊंगा, उनको अच्छी तरह से सिखाऊंगा। उनको कुछ फुलफिलमेंट नहीं आ रहा था पहले जहां पे सीखा था, इसके वजह से वो सुनते रहते थे, वो देख तो नहीं पा रहे थे, लेकिन इस तरह से यूट्यूब पर वीडियो देखते रहते थे, देखते रहते थे। उसी तरह से उनमें से एक बार मेरा वीडियो आ गया और वो सुनने लगे होली फायर रेकी के बारे में, और उनके अंदर से वो चाहत निकली कि हाँ मुझे Dr Hasmukh से होली फायर रेकी सीखनी चाहिए। फिर एक बार उन्होंने मुझसे फोन किया कि वो सीखना चाहते हैं। पहली बार उन्होंने नहीं बताया था कि वो नहीं देख पा रहे थे, लेकिन दूसरी बार कुछ दिनों बाद फिर से फ़ोन किया और मुझे बताया कि मैं नहीं देख पा रहा हूँ, क्या मैं मेरे अपने कोई भी रिलेटिव्स को अपने साथ में रखकर सीख सकता हूँ? मैंने उनको परमिशन दे दी, क्योंकि मैंने भी, मेरे अंदर भी वो चाहत आ गई कि ये पर्सन 77 ईयर की एज है, आंखों से अच्छे दिखाई नहीं दे रहा है, फिर भी उसके अंदर वो चाहत है कि वो Holy Fire Reiki सीखे। तो अगर वो रेडी है तो फिर मैं क्यों रेडी ना हूं? मैंने उनको परमिशन दे दी कि आप अपने कोई भी रिलेटिव्स को, वो अपने भतीजे को रखना चाहते थे तो उनको वहां पे रखा। यकीन मानिए क्लास के दौरान इस तरह से मैं गूगल मीट पर क्लास लेता हूं, ठीक है, ऑनलाइन फेस टू फेस। मैंने उनको थियरी सिखाई, लेवल वन टू का प्लेसमेंट दिया, सभी प्रैक्टिकल्स करवाए। प्रैक्टिकल्स के दौरान क्या होता था कि उनका जो भतीजा था, मैं उनको सब कुछ बोलता था, ठीक है, फिर उनका भतीजा था वो उनको करवाता था कुछ स्टेप, जैसे कि सेल्फ हीलिंग में की मैं प्रैक्टिस करवाता हूँ, उसको जो मेडिटेशन है, जो जापानीज Reiki तकनीक है, ठीक है, वो सब मैं इसकी प्रैक्टिस करवाता था। तो उसका जो भतीजा था वो उनको कहता था कि आप इस तरह से करें, आप इस तरह से करें, और यकीन मानिए वो बहुत ही अच्छी तरह से कर रहे थे, बहुत ही अच्छी तरह से। मैं भी खुद अमेजिंग फील कर रहा था। और उनकी पावर इतनी अच्छी थी कि उनको भी उस टाइम Holy Fire Reiki की एनर्जी का एहसास हो रहा था। जो कुछ प्रैक्टिकल थे ना वो भी इतनी अच्छी तरह से कर रहे थे, मैं भी खुद अमेजिंग हो सोच में पड़ जाता कि कैसे वो बिना आंखों से भी इतना अच्छी तरह से कर लेते हैं। यकीन मानिए मुझे भी बहुत मजा आया, मुझे भी एक प्राउड फीलिंग हुआ कि नहीं, मैंने उनको सिखाया है। बहुत ही मजा आया प्रैक्टिकल सेशन के दौरान, पूरे सेशन के दौरान बहुत ही मजा आया उनको सिखाने के लिए। उनका एक्सपीरियंस भी उन्होंने मुझे शेयर किया था। उन्होंने एक्चुअली पहले सीखा हुआ था, जैसे मैंने बताया कि उसुई Reiki है, एंजल थेरापी, करुणा Reiki, लेकिन क्या होता था कि वहाँ पे उनको मज़ा नहीं आया होगा शायद, अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला, तो उन्होंने एक्सपीरियंस में मुझे शेयर किया। उसका ऑडियो भी है मेरे पास, अगर किसी को लग रहा है कि ये सब मैं गलत बोल रहा हूँ तो मैं उनको ऑडियो शेयर कर सकता हूँ। मेरे जो व्हाट्सएप ग्रुप में उसमें मैंने वो ऑडियो तो शेयर कर दिया है। तो वो बता रहे थे कि आपका सिखाने का तरीका वाकई बहुत अच्छा है। मैं, ये मेरे वर्ड्स नहीं है, ये सुभाष चंद्र जी के वर्ड है। वाकई मेरे सिखाने का तरीका बहुत अच्छा है, प्लेसमेंट के दौरान भी बहुत अच्छा अनुभव हुआ है। और जो भी मैं उनको सपोर्ट कर रहा था, जो भी प्रैक्टिकल करवा रहा था, जो भी सभी आंसर के, सभी सवालों के जो जवाब मैं उनको दे रहा था, वो पूरी तरह से सेटिस्फाई थे।
उनको बहुत ही मजा आया और वो फुल्ली सेटिस्फाइड थे Holy Fire Reiki सीखने के बाद मुझसे। मैं उनका दूसरे दिन मैंने उनको फ़ोन भी किया था कि आप आ, आपने Holy Fire Reiki healing start किया है नहीं किया, मेडिटेशन स्टार्ट किया नहीं किया। इस तरह से मैंने उनका एक बार कॉल करके भी देखा, अच्छा रिस्पॉन्स मिला। तो यहाँ पे आपको सीखना ये है कि देखिए, अगर ये सुभाष चंद्रा जी जिनकी आंखें अच्छी तरह से देख नहीं पा रही है, जिनकी 77 ईयर की एज है, जिन्होंने उसुई रेकी, एंजल थेरापी, करुणा रेकी, ये सब भी सीखे, फिर भी उनको वो चाहत थी, वो जज्बा था, वो विल पावर थी कि मुझे आगे बढ़ना है, मुझे Holy Fire Reiki सीखनी है। तो अगर उनके पास आंखें नहीं है तो भी वो ये रखते हैं, तो आपके पास तो आंखें हैं। जरा सोचिए, कुछ तो अंदर उनको फीलिंग आई होगी कि जिन्होंने उन्होंने मुझसे Holy Fire Reiki सीखी। तो आपके पास तो आंखें हैं, सीखिए Holy Fire Reiki. डेफिनेटली मेरी लाइफ में भी आ, बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस आए हैं। इतने आ, मैंने 2021 में सीखा था, अभी 22 चल रहा है। बहुत ही अमेजिंग परिवर्तन आया हुआ है मेरे। मैं मेरे गुरु को भी धन्यवाद करना चाहूँगा। Holy Fire Reiki जो विलियम रेन ने डेवलप की, उनका भी धन्यवाद करना चाहूँगा, क्योंकि इन सब की वजह से ही है जो आज सुभाष चंद्र जैसे लोग जो है वो Holy Fire Reiki सीख रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। तो अगर आप भी मुझसे Holy Fire Reiki सीखना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है nine nine seven four nine six nine zero eight zero. Thank you.